हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग सीखने वाले हैं A/An/The का यूज़। एक्चुअली ये practice_set है, हम लोग क्लास में सीख चुके हैं ए और एन का यूज़ और द का यूज़। जैसे कि आप सभी लोगों को ऑलरेडी बता दिया गया है कि ये जो है ए और एन एंड द, ये बेसिकली एडजेक्टिव का एक छोटा सा पार्ट है और इनका यूज़ एक प्रकार से determiners के, determiners के तौर पर किया जाता है। तो चलिए इसी का आज हम लोग प्रैक्टिस करते हैं और लास्ट में आप लोग अपना असेसमेंट कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा। असेसमेंट अपना जितना भी होगा, आप कितना स्कोर करते हैं इसमें, ठीक है, तो इसको आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा, ये मेरे को इंतज़ार रहेगा, ठीक है। चलिए, तो <clears throat> जैसे कि आपके सामने लिखा हुआ है कि, अ, grammar quiz article a/An/the। Actually देखा जाए तो ये ARTICLE जो होते हैं दो प्रकार से होते हैं, डेफिनेट होता है और इनडेफिनेट होता है। डेफिनेट जो होता है ना, डेफिनेट जो होता है ये बेसिकली द को कहा जाता है, और द जो है ना आपका टी एच ई, ये बेसिकली that और दिस का वीक फॉर्म होता है, ठीक है, दिस और डैट का वीक फॉर्म होता है। जबकि ए और एन जो है ना, ए या एन जो है आपका, ये बेसिकली वीक फॉर्म होता है किसका, तो वन का वीक फॉर्म होता है। चलिए ये तो आप जान ही लीजिए। अनिश्चित को बताने के लिए A/An का यूज़ किया जाता है, जबकि निश्चित को बताने के लिए हम लोग किसका यूज़ करते हैं, article the का यूज़ करते हैं। लिखा हुआ है आपको इंस्ट्रक्शंस के रूप में, ये complete each sentence by choosing a/An/the और फाइव नो वर्ड्स। कह रहा है कि जहाँ A/An/the का यूज़ हो वहाँ पर ए एन का यूज़ करेंगे, और जहाँ पर इन दोनों, इन तीनों में से किसी का यूज़ ना हो वहाँ पर फाइव का यूज़ करेंगे। तो चलिए देर न करते हुए आपका पहला जो क्वेश्चन है उसी को स्टार्ट करते हैं। तो आपका जो पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, लिखा हुआ है when can you usually see blanks moon in the morning और एट नाइट। कह रहा है कि आप मून को कब देखते हो। तो यहाँ पर आप लोग को ऑलरेडी बता दिया गया है कि मून के पहले या किसी भी प्लेनेट के पहले या किसी भी, आ, स्टार्स के पहले या हेवनली बॉडीज जितने भी स्टेरॉइड्स वगैरह हैं इन सभी के पहले article the का प्रयोग किया जाता है। तो लाजमी बात है कि यहाँ पर भी article the का प्रयोग किया जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपका है कि Ayesha blanks very bright star in the sky a few nights ago. कह रहा है कि कुछ दिन पहले मैंने आसमान में एक चमकता हुआ तारा देखा था, बहुत ही ज़्यादा चमक रहा था। तो उसके लिए ये इन जनरल की बात किया जा रहा है, स्पेसिफिक नहीं है, इसलिए यहाँ पर article a का यूज़ किया जाएगा। That means option number C आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपका थ्री है। तो थ्री क्वेश्चन नंबर में कह रहा है कि I forgot to bring my pen, मैं अपना पेन लाना भूल गया। Do you have blanks pen, ठीक है, I could बोरो, ठीक है। कह रहा है कि क्या आपके पास कुछ पेन है जो कि मैं आपसे उधार ले सकता हूँ। तो आपको ऑलरेडी पता है कि यहाँ पर इन जनरल के सेंस में बात किया गया है, सामान्य रूप से बात किया गया है। तो इसके लिए आप यहाँ पर ARTICLE किसका यूज़ करेंगे, article a का यूज़ करेंगे, क्योंकि यहाँ पर ये सामान्यतः बात किया गया है, तो यहाँ पर article a का यानी ऑप्शन नंबर बी टिक करेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर आपका फोर फाइव सिक्स, चलिए देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर जो है आपका, तो फोर में है I have a new car blanks car is red. आपको ऑलरेडी हमने क्लास में अगर किसी भी ऑब्जेक्ट या पर्सन्स के बारे में या किसी भी चीज़ के बारे में अगर पहले सेंटेंस के पहले पार्ट में अगर चर्चा कर दी गई हो तो सेंटेंस का आ, मतलब कि सेंटेंस का अगली सेंटेंस में सेंटेंस का जब शुरुआत होता है तो उस ऑब्जेक्ट के पहले या उस आर्टिकल्स के पहले या उस पर्सन के पहले ARTICLE द का यूज़ किया जाता है। इसलिए यहाँ पर भी ARTICLE किसका यूज़ किया जाएगा, ARTICLE the, that means option number B आपका करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है what is blanks capital city of Australia, is it Sydney और कैनबरा। कह रहा है कि ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रेलिया का कैपिटल क्या है, या सिडनी है या कैनबरा है। तो यहाँ पर कैपिटल के पहले हम लोग ARTICLE किसका यूज़ करेंगे, बिल्कुल आपने सही सोचा, ARTICLE द का यूज़ किया जाएगा। तो इसलिए ARTICLE द यानी ऑप्शन नंबर ए को टिक करेंगे हम लोग। नेक्स्ट देखते हैं, कहिए for, for breakfast I usually have blanks egg, ठीक है, टोस्ट और एंड सम कॉफ़ीज। कह रहा है कि मैं सामान्यतः अपने ब्रेकफास्ट में, ठीक है, एक अंडा, टोस्ट और कुछ, ठीक है, कॉफ़ी लेते हैं। तो यहाँ पर ये यूजुअली इन जनरल सेंस में यूज़ किया गया है, तो इसलिए यहाँ पर ARTICLE इनडेफिनिट का यूज़ किया जाएगा और पता है आपको कि ARTICLE An का यूज़ किया जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। नेक्स्ट देखते हैं आपका क्या है, क्वेश्चन नंबर सेवन जो है, देखिए I have blanks two younger brothers, ठीक है, एंड एन ओल्डर सिस्टर। इसके लिए आप यहाँ पर किसका यूज़ कीजिएगा, तो आपको पता है कि यहाँ पर ऑलरेडी टू यंगेस्ट ब्रदर, यहाँ पर determiners के रूप में ऑलरेडी न्यूमरल एडजेक्टिव का यूज़ कर दिया गया है और यहाँ पर <clears throat> ए और एन का यूज़ एक को बताने के लिए किया जाता है, इंडिविजुअल को बताने के लिए किया जाता है, इसलिए यहाँ पर कोई ARTICLE का यूज़ नहीं किया जाएगा, इसलिए फाइव यूज़ करेंगे, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, अरे my mother saw a nice dress in a store. मेरी माँ जो है एक बहुत अच्छा खूबसूरत ड्रेस जो है देखी हुई है किसी स्टोर में, ठीक है। She decided to buy blanks dress. देखिए ड्रेस के बारे में ऑलरेडी चर्चा की जा चुकी है, इसको दोबारा चर्चा किया जा रहा है, इसलिए यहाँ पर ARTICLE द का प्रयोग किया जाएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर क्या होगा आपका, सी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पर है कि व्हाट इज द फर्स्ट, ठीक है, what is the first month of year. तो जैसा कि अभी हमने आपको बताया कि फर्स्ट के पहले द का यूज़ किया जाएगा, इसलिए आप ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। I saw blanks old man walking in the park. मैंने एक बूढ़े व्यक्ति को पार्क में टहलते हुए देखा, इसलिए यहाँ पर आपका एन ओल्ड मैन होगा, क्योंकि ओल्ड जो है इसका प्रोनाउंसिएशन जो है वोवेल से स्टार्ट हो रहा है, इसलिए एन ओल्ड मैन बिल्कुल करेक्टली आप करेक्ट है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। My brother always exercise for blanks hour in the morning. कह रहा है कि मेरा भाई जो है ना हमेशा एक घंटे के लिए एक्सरसाइज करता है सुबह में, इसलिए यहाँ पर आवर के पहले एन आवर का यूज़ किया जाएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर क्या होना चाहिए, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twelve, I drank blanks cup of tea but the coffee was cold. कह रहा है कि मैंने एक कप कॉफ़ी पिया लेकिन कॉफ़ी आपका क्या थी, ठंडी थी। तो इसके लिए यहाँ पर एक कप की यानी चर्चा हो रही है, इसलिए यहाँ पर ARTICLE A का यूज़ किया जाएगा और ये आपका बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे की तरफ देखते हैं। आगे आपका क्वेश्चन है तेरह नंबर। चलिए <clears throat> तेरह नंबर क्वेश्चन में क्या है, हेल्प।
Somebody please call blanks policeman, कह रहा है कि मदद, कोई तो पुलिसमैन को कॉल करो। यहाँ पर आप किसी पुलिसमैन की बात किया गया है, किसी भी एक पुलिस पर्सन की बात की जा रही है, तो इसके लिए आप यहाँ पर ARTICLE A का यूज़ करेंगे, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट, लास्ट समर कह रहा है कि पिछले गर्मी में my friend and I travel to blanks Spain, कह रहा है कि मैं और मेरा दोस्त, ठीक है, पिछले गर्मी में स्पेन घूमने, ठीक है, गए। यहाँ पर स्पेन आपका प्रॉपर नाउन है और आपको पता है कि proper noun, uncountable noun, adjective, अगर इनका यूज़ कर दिया जाए इन जर्नल, यहाँ पर हम ARTICLE का यूज़ नहीं करते हैं, इसलिए यहाँ पर कुछ नहीं लगेगा, फाइव हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। पंद्रह नंबर में क्या दे रखा है, पंद्रह नंबर में दे रखा है कि my little brother drew drew a pictures of a chicken, ठीक है, a cow and blanks horse. तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हॉर्स के पहले भी किसका यूज़ करेंगे आप, ए का यूज़ करेंगे, इसलिए ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, ठीक है। अमेजन फॉरेस्ट, अमेजन फॉरेस्ट के लिए आप इसका यूज़ करेंगे, तो अमेजन फॉरेस्ट के लिए आप यहाँ पर यूज़ एकदम पक्का रूप से डेफिनेट बताने के लिए किया गया है, इसलिए ARTICLE the का यूज़ करेंगे। किसका यूज़ करेंगे, ARTICLE the का यूज़ करेंगे, यानी ऑप्शन नंबर सी का यूज़ करेंगे। तो आप लोग अपना असेसमेंट करके अपना जितने भी हो सभी को आप एक बार कमेंट में ज़रूर दिखाएंगे, कमेंट में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, क्योंकि कमेंट बॉक्स आप लोगों के ही भरा हुआ है। अगर आपका पंद्रह से सोलह के बीच में है तो आप अच्छे खासे कर रहे हैं, ठीक है। अगर तेरह से चौदह तक है तो अगर आपका अच्छा है, थोड़ा सा और प्रैक्टिस की ज़रूरत है, और बारह से कम वाले हैं तो तुमको थोड़ा सा और ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है। इसलिए आप लोग घर पर प्रैक्टिस करते रहें और अपने आप को परफेक्ट बनाते रहें। आज इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।